Hello doston, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं अशोक कुमार अपने चैनल BSR TECHNIQUE में आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, मेरी वीडियो यदि आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। इसी तरह के हेल्पफुल कंटेंट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर मेरे साथ जुड़े रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि leather belt की जो 100% प्योर ओरिजिनल leather belt होता है उसकी पहचान आप कैसे कर सकते हैं। 100% जेन्युइन leather की पहचान आप कैसे करते हैं, कर सकते हैं और किस तरह से आप जो कि synthetic synthetic leather की भी पहचान कर सकते हैं। तो अभी हमने जो आपके सामने रखा है, एक तो 100% प्योर leather की बेल्ट है और दूसरी जो है वो है synthetic leather. तो दोस्तों, इसमें हम आपको पहचान बताने वाले हैं। देखने में देखिए सेम टू सेम लग रहा है, बस अंतर यह है कि ये सिलाई वाला है, जो synthetic leather है वो सिलाई वाला है, और जो प्योर leather है 100% genuine leather है वो जो प्लेन है। तो अंतर इसमें हम बताएंगे दोस्तों। ये देखिए, जब भी आप इसको पीछे पलटेंगे तो ये पूरा प्लेन नहीं होता है, उस पर रोएं जैसा जो है कि उभरा हुआ होता है, रोएं जैसा उभरा हुआ होता है, खुरदरा होता है हल्का हल्का, क्योंकि ये प्योर जो है कि जानवरों के खाल से बनाया जाता है, इसलिए ये इस तरह का रोएंदार होता है। ठीक है, तो इस तरह से आप भी इसको पहचान सकते हैं। और जो synthetic leather होता है, कंपनी में बनाया जाता है, तो वो ऊपर से प्लेन तो होता ही है, जो पीछे का उसका भाग होता है, देखिए ऊपर इतनी शाइनिंग मारा और प्लेन भी है, और उसी तरह से पीछे भी प्लेन है। देख पा रहे हैं आप कि ये भी जो है कि, और दूसरा जो leather belt है वो प्योर नहीं है। तो इस तरह से आगे चलिए। और ये जानकारी तो यदि आपको ये जानकारी हो गई तो एक तो पहचान आप कर लिए, और दूसरी पहचान ये है, और जो सबसे मेन पहचान है, जो सबसे मुख्य पहचान है, वो यहाँ से जो रिपीट लगी हुई है वहाँ से इसको मोड़ दीजिए। मोड़ने के बाद देखिए इसमें सिंगल लेयर होती है, इसमें कोई भी डबल या ट्रिपल लेयर नहीं होती है। ये प्योर जो है कि leather का 100% leather होता है, genuine leather होता है। अब बहुत सी कंपनियां बनाती हैं डबल लेयर के लेदर्स की बेल्ट भी बनाती हैं, लेकिन बहुत ही कम कंपनियां बनाती हैं। तो इस तरह से जब भी आप यहाँ की जो पेंच है, जो रिपीट है, तो यहाँ से जब इसको फोल्ड करेंगे, ये आजकल के समय में काफ़ी जो है कि ये पेंच कसने वाली आ गई है, तो इस तरह से ये घूमने वाला होता है। तो वहाँ से जो है कि आप इसको फोल्ड करके इसका bakkal घुमा करके आप देख लेंगे। तो हमेशा ये याद रखें कि जो भी leather की 100% leather की बेल्ट होगी उसमें सिंगल लेयर होगा और वो काफ़ी मोटा होता है। जब भी आप देख पा रहे हैं कि इसमें पूरा जो है कि सिंगल लेयर है, कहीं भी ना ऊपर लेयर है कोई और ना ही कोई नीचे लेयर है। और इस तरह से जो है synthetic belt को देखिए, synthetic leather जो होता है वो कैसा होता है, इसको भी यहाँ से जो है कि पेंच के यहाँ से इसको फोल्ड कर दीजिए।
और यदि ये फोल्ड नहीं होता है तो इसमें जो पेंच लगी उसको खोल दीजिए, यदि दुकानदार कहता है तो। और यदि नहीं कहता है तो आप खरीद के घर पे ले जाइए और वहाँ भी खोल करके उसको चेक कर सकते हैं, ताकि ये मालूम पड़ जाएगा आपको कि आप वो बोल्ट किस तरह से जो आपने बेल्ट खरीदी है वो कैसा है, leather की है या फिर डुप्लीकेट है, synthetic leather है। और देखिए इसकी पहचान देखिए, इसमें हमेशा दो तीन लेयर होती है, ज़्यादातर बेल्ट में थ्री लेयर्स होती है। तो अभी ये देखिए, ये साइड की तो सिलाई की हुई है, साइड से मालूम नहीं पड़ेगा। और ये देखिए अभी जो है एक ऊपर लेयर हो गई, अभी इसको हमने हाथ से जब इसको अलग किया तो ये पूरा अलग हो गया, अलग लेयर दिख रहा है। और देखिए ये देखिए हमने औजार से जब इसको फैला दिया पेचकस से, तो ये नीचे के भी लेयर जो है कि साफ साफ दिख रही है, साफ साफ आपको दिखाई दे रही है। तो इस तरह से जो है कि कंपनी वाले बीच में कोई भी मटेरियल डाल करके आगे और पीछे जो है कि synthetic leather को लगा करके बेल्ट को तैयार करते हैं। दोस्तों ये देखने में तो सुंदर होता है, फैंसी होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा टिकाऊ नहीं होता है, क्योंकि ये डुप्लीकेट होता है और इसमें जान बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ये हल्का होता है और बहुत ही कमज़ोर होता है। तो इस तरह का बेल्ट यदि आप ख़रीदते हैं, मार्केट से परचेज़ करते हैं, तो ज़्यादा समय तक नहीं चलेगा। देखने में थोड़ा सुंदर लगता है, लेकिन leather की भी बेल्ट बहुत सारी होती हैं जो काफ़ी सुंदर अट्रैक्टिव दिखती हैं और बहुत ही सुंदर होती हैं। तो इस तरह से यदि आप बेल्ट ख़रीदते हैं तो जो है कि ये, और एक देखिए ये परेशानी होती है, बहुत लोग ये समझते हैं कि यदि आपकी बेल्ट बड़ी है तो वहाँ से कट होगी, लेकिन कभी भी ऐसी भूल ना करें और कभी भी ऐसा ना सोचें। कभी भी आपकी बेल्ट जो है कि यहाँ से जहाँ से इसकी बक्कल लगी होती है और जहाँ की पेंच लगी होती है यहाँ से कट की जाती है, और यहाँ से कट करने के बाद वापस जो है कि होल करके पेंच को कस लिया जाता है और पेंच कसने के बाद जो है कि ये तैयार हो जाता है। तो दोस्तों आपने हमारी वीडियो को पूरा देखा और मुझे प्यार दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye दोस्तों।